Hello children, welcome to ASA Education. आज हम करेंगे ग्यारहवीं क्लास की हिंदी की किताब अंतरा का पहला चैप्टर ईदगाह। इसके हम करेंगे प्रश्न उत्तर। तो आइए देखते हैं आपका पहला प्रश्न क्या है। आपका पहला प्रश्न है, ईदगाह कहानी के उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे ईद के अवसर पर ग्रामीण परिवेश का उल्लास प्रकट होता है। मतलब ये इस कहानी में ऐसे कौन से प्रसंग आए हैं जिससे पता चलता है कि लोग बहुत खुश हैं ईद आने पर। तो आइए इसका देखते हैं क्या उत्तर होगा। तो इस प्रसंग में ईद के अवसर पर ग्रामीण परिवेश का उल्लास प्रकट होता है। तो ये जो प्रसंग है इनसे पता चलता है कि गांव के लोग कितने खुश हैं। तो रमज़ान के पूरे तीस रोज़ों के बाद ईद आई है और कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभात है, बहुत सुंदर सुबह है। वृक्षों पर कुछ अजीब हरियाली है, खेतों में कुछ अजीब रौनक है, आसमान में कुछ अजीब लालिमा है। तो आज का सूर्य देखो कितना प्यारा, कितना शीतल है, मानो संसार को ईद की बधाई दे रहा है। तो गांव में इतनी हलचल है, ईदगाह जाने की तैयारियां हो रही हैं। तो कोई क्या कर रहा है कि किसी के कुर्ते में बटन नहीं है, तो जो लोग हैं जिनके कुर्ते में बटन नहीं है वो पास के घरों में जा रहे हैं सुई धागा लेने के लिए, ताकि वो अपने कुर्ते में बटन लगा सके मेले में जाने के लिए। तो किसी के जूते काफ़ी कड़े हो गए हैं रखे रखे, तो वो उनमें तेल डालने के लिए घर भागते हैं। जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी दे दें, लोग कहते हैं जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी दे दें, पता नहीं कितना वक्त लग जाएगा वहाँ से आते आते। तो ईदगाह से लौटते लौटते दोपहर हो जाएगी। और रोज़ ईद का नाम रटते थे, तो आज क्या हुआ, ईद आ गई। अब जल्दी पड़ी है कि लोग ईदगाह क्यों नहीं चलते। तो अब क्या हो रहा है, सब लोग बहुत खुश हैं, जाने की तैयारियां चल रही हैं। बच्चे हैं वो अपनी गुल्लक में से पैसे निकाल के गिन रहे हैं, देख रहे हैं कितना आ, कितने पैसे हैं, वो कितना एंजॉय कर सकते हैं, आ, मेले में जाकर क्या क्या ले सकते हैं। जिनके कुर्ते में बटन नहीं है वो कुर्ते में बटन लगाने के लिए, सुई धागा लेने के लिए भाग रहे हैं। जिनके जूते कड़े हो गए हैं उनमें तेल डालने के लिए जा रहे हैं वो। और जो बैल हैं उनको जल्दी जल्दी चारा डाल रहे हैं ताकि ताकि वो भूखे ना रहें, क्योंकि पता नहीं ईदगाह से लौटते लौटते कितना टाइम लग जाएगा। तो रोज़ वो कहते थे ईद आएगी, ईद का नाम रखते थे, आज ईद आ गई, लोग मेल मेले में जाने की तैयारियां कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें हैं जिनसे प्रकट होता है कि ग्रामीण परिवेश का जो उल्लास है वो कितना चरम सीमा पर है ईदगाह आने पर। तो ईदगाह कहानी के उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे ईद के अवसर पर ग्रामीण परिवेश का उल्लास प्रकट होता है। तो ये सारे ये सारी चीज़ें हैं जिनसे पता चलता है कि गांव के लोग कितने प्रसन्न हैं ईद आने पर ईदगाह जाने के लिए।
फिर आपका अगला प्रश्न है, उसके अंदर प्रकाश है, बाहर आशा। विपत्ति अपना सारा दलबल लेकर आए, हामिद की आनंद भरी चितवन उसका विध्वंस कर देगी। इस कथन के आधार पर स्पष्ट कीजिए कि आशा का प्रकाश मनुष्य को विपरीत परिस्थितियों में भी निरंतर आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि जीवन में आशा का प्रकाश सदैव फैला रहता है। तो उसके अंदर प्रकाश है, मतलब जीवन में आशा का प्रकाश कि ये काम होगा। हमारे अंदर अगर आशा है, हम निराश नहीं हैं, तो हमारा काम अवश्य हो जाता है। तो उसके अंदर प्रकाश है, बाहर आशा। तो जीवन में आशा का प्रकाश फैला रहता है। आशा रूपी प्रकाश हमें क्या करती है, निराशा के छड़ों से बाहर ले जाता है। अगर हमारे अंदर किसी काम को करने की उम्मीद है कि हम ये काम कर लेंगे, तो वो जो हमारे अंदर आशा रूपी प्रकाश है, हम उस काम को कर लेते हैं और हमें जीवन में आगे बढ़ाता है। तो आशा रूपी प्रकाश हमें निराशा के छड़ों से बाहर ले आता है और जीवन में हमें आगे बढ़ाता है। कई बार क्या होता है, ऐसी विषम परिस्थितियाँ सामने आ खड़ी होती हैं कि मनुष्य की जो सोचने समझने की शक्ति होती है वो समाप्त हो जाती है। तो कभी-कभी ऐसी परिस्थितियाँ भी आ जाती हैं कि मनुष्य समझ ही नहीं पाता कि उसे क्या करना चाहिए। तो ऐसे में आशा की किरण उसे विषम परिस्थितियों से बाहर निकाल लेती है, लेकिन अंदर उसको उम्मीद है कि वो ये काम कर लेगा। तो क्या होता है, वो विषम परिस्थितियों में भी जो उसके विपरीत परिस्थितियाँ होती हैं उससे भी वो बाहर निकल आता है, मतलब वो काम कर लेता है। जो व्यक्ति निराशावादी होता है वो कभी आगे नहीं बढ़ सकता। तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा ये कहते हैं कि एक मैं नहीं कर पाऊँगा। तो अगर तुमने मन में सोच ही लिया कि नहीं कर पाओगे तो वो काम कभी नहीं होता। तो ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, अपने जीवन से हार मान लेते हैं और लड़, लड़ना छोड़ देते हैं, काम करना ही छोड़ देते हैं। मगर जिस मनुष्य ने आशा का दामन थाम लिया वो कभी हार नहीं मानता और निरंतर आगे बढ़ता चला जाता है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी जो मेहनत है वो अवश्य ही रंग लाएगी, मतलब उसकी जीत होगी। तो यही आशावादी सोच उसे बाहर निकाल लेती है और वह जीवन में निरंतर प्रेरणा स्रोत पाता है, मतलब वो जीवन में हमेशा ही आगे बढ़ता चला जाता है। लोग उससे प्रेरणा लेते हैं, लोग उससे आ, उससे सीख लेते हैं कि हमें जीवन में कभी भी निराश नहीं होना चाहिए। तो जो हामिद है उसके माता पिता उसके संग नहीं है, उनकी मृत्यु हो चुकी है, लेकिन उसको अभी भी उम्मीद है कि उसके माता पिता अवश्य ही लौट लौट कर आएंगे, क्योंकि वो छोटा बच्चा है, उसको नहीं पता कि जो मरे हुए लोग होते हैं, जो चले गए इस दुनिया से, वो कभी नहीं आते। लेकिन वो इसी आशा में जी रहा है कि उसके माता पिता अवश्य आएंगे और यही किरण उसे सदैव प्रसन्न रखे हुए है। तो वो अभावों की ज़िंदगी जी रहा है, उसके जीवन में बहुत कमियां हैं, मगर उससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वह जानता है कि एक दिन उसके दिन अवश्य बदलेंगे। उसका यही विश्वास जो है विपत्ति को उसके आगे घुटने टेकने पर विवश कर देता है।
तो उसकी जो ये आशा है, उसको जो ये उम्मीद है कि उसके माता पिता अवश्य आएंगे, उसके दिन अवश्य बदलेंगे, तो उसकी यही उम्मीद जो है विपत्ति में जो वो जी रहा है, अपने जो विषम परिस्थितियों में जी रहा है, उसमें भी उसको ये उम्मीद है कि उसके दिन अवश्य बदलेंगे। उसका यही विश्वास विपत्ति को, जो उसके जीवन में विपत्तियां आई हैं, उसके आगे घुटने टेकने के पर विवश कर देता है। मतलब विपत्ति भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाती है। आपका तीसरा क्वेश्चन है, उन्हें क्या खबर थी कि चौधरी आज आंखें बदल ले तो यह सारी ईद मुहर्रम हो जाए। इस कथन का क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। मतलब उन्हें क्या खबर कि चौधरी आंखें बदल ले, तो क्या मतलब हुआ, गांव के सभी लोग जब ईद आती है तो चौधरी के पास जाते हैं पैसे उधार लेने के लिए। तो उनको नहीं पता है अगर चौधरी मना कर दे पैसे देने के लिए तो क्या होगा, उनकी ईद नहीं बन पाएगी। तो गांव के सभी चौधरी से पैसे उधार लेते हैं, चौधरी से उधार लेकर ही उनके घर में त्यौहार मनाया जाता है। तो उन्हें क्या खबर है कि चौधरी आंखें बदल ले, आंखें बदल ले मतलब चौधरी मना कर दे, नाराज़ हो जाए, उन्हें पैसे ना दे। तो यदि चौधरी किसी बात पर नाराज़ हो जाए तो उन्हें वह पैसे उधार देने से इनकार कर सकता है, मना कर सकता है। तो उसकी नाराज़गी उनके त्यौहार को नष्ट कर सकती है। अगर पैसे ही नहीं होंगे उनके पास तो कैसे त्यौहार मनाएंगे, तो घर में शोक का वातावरण छा सकता है। अतः चौधरी से इनकार को बताने के लिए लेखक ने यह कथन लिखा कि चौधरी आज आंखें बदल ले तो क्या होगा, ये ईद क्या होगा, मुहर्रम में बदल जाएगी। मतलब जो ईद है, जो ईद में खुशियाँ होती हैं वो मुहर्रम में तब्दील हो जाएंगी। मुहर्रम कैसा त्यौहार होता है, दुख का त्यौहार होता है, तो उनकी जो खुशियाँ हैं वो मातम में बदल जाएंगी। तो गांव के सभी चौधरी से पैसे उधार लेते हैं, चौधरी से उधार लेकर ही उनके घर में त्यौहार मनाया जाता है। यदि चौधरी किसी बात पर नाराज़ हो जाए तो उन्हें वह पैसे उधार देने के लिए मना कर सकता है, उसकी नाराज़गी उनके त्यौहार को नष्ट कर सकती है। तो घर में शोक का वातावरण छा सकता है, मतलब सभी लोग दुखी हो सकते हैं क्योंकि उनका त्यौहार नहीं बन पाएगा अगर चौधरी आंखें बदल ले, मतलब उनको पैसा ना दे। इसलिए चौधरी के इनकार को बताने के लिए लेखक ने यह कथन लिखा। मतलब अगर चौधरी मना कर देगा तो लेखक ने यह लिखा कि उनका जो ये त्यौहार है ईद का वो मुहर्रम में बदल जाएगा, मातम में बदल जाएगा। यह आपका अगला प्रश्न, मानव भ्रातृत्व का एक सूत्र इन समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। इस कथन के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए कि धर्म तोड़ता नहीं जोड़ता है। आंसर होगा, ईद में क्या होता है, नमाज अदा करते हुए सभी लोग एक पंक्ति में बैठकर नमाज पढ़ रहे हैं, तो प्रत्येक पंक्ति के पीछे उसी तरह अन्य और पंक्तियाँ भी हैं, मतलब सभी पंक्तियों में बैठे हुए हैं और नमाज पढ़ रहे हैं। तो जब नमाज पढ़ी जाती है तो क्या होता है, सभी लोग एक साथ झुकते हैं, एक साथ उठते हैं, मतलब एक साथ नीचे होते हैं, एक साथ ऊपर उठते हैं। तो ऐसा लगता है मानो भ्रातृत्व का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। मतलब इतना अच्छा लगता है देखने में, ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा सभी में भाईचारा है।
तो नमाज़ पढ़ने का एक ही समय और तरीका सभी मनुष्यों को आपस में जोड़ देता है। वे एक साथ मिलकर प्रार्थना करते हैं, किसी के मन में किसी के लेकर कोई शत्रुता नहीं होती, सभी आपस में भाईचारा रखते हैं, कोई किसी से नफरत नहीं करता, सबके मन अहंकार से रहित होते हैं और श्रद्धा से युक्त होते हैं। बहुत श्रद्धा भाव से वो लोग नमाज़ पढ़ते हैं, सब उस समय भाई भाई हो जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि धर्म जो है वो तोड़ता नहीं बल्कि जोड़ता है। वह कभी किसी को लड़ने तथा शत्रुता रखने का संदेश नहीं देता। उसकी हर रीत तथा उपदेश में मनुष्यों को आपस में जोड़े रखने का प्रयास किया जाता है। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि जो धर्म होता है वो हमें तोड़ने की प्रेरणा नहीं देता, हमको ये नहीं कहता कि हमें किसी से नफ़रत करनी चाहिए, बल्कि हमको जोड़े रखता है। तो ईद के समय क्या होता है, नमाज़ जब पढ़ी जाती है, ईद में जब नमाज़ पढ़ी जाती है तो सभी लोग नमाज़ पढ़ते हैं, एक साथ उठते हैं, झुकते हैं, एक साथ उठते हैं। तो ऐसा लगता है कि सभी लोग आपस में एक सूत्र से बंधे हुए हैं। तो नमाज़ पढ़ने का एक ही समय होता है, एक ही तरीका होता है, सब लोग एक साथ मिलकर प्रार्थना करते हैं। तो ऐसा लगता है कि सभी के मन में कितनी अधिक श्रद्धा है और सबके मन में अहंकार की भावना, किसी के मन में अहंकार की भावना नहीं है। तो उस समय सभी लोग भाई भाई हो जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि धर्म जो है वो जोड़े रखता है एक दूसरे को, कभी तोड़ने की प्रेरणा नहीं देता, कभी किसी को तोड़ता नहीं है। तो वह कभी किसी को लड़ने तथा शत्रुता रखने का संदेश नहीं देता जो धर्म होता है। हम किसी भी धर्म में ये नहीं कहते कि आपस में लड़ो या आपस में शत्रुता रखो। तो धर्म जो होता है वो सबको एक सूत्र में बांधे रखता है। उसकी हर रीत तथा उपदेश में मनुष्यों को आपस में जोड़े रखने का प्रयास किया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि धर्म तोड़ता नहीं, जोड़ता है। अगला प्रश्न है, ईदगाह कहानी के शीर्षक का औचित्य सिद्ध कीजिए। क्या इस कहानी को कोई अन्य शीर्षक दिया जा सकता है? मतलब इस कहानी का जो ये शीर्षक है ईदगाह, क्या ये सही है या इसका कोई और भी शीर्षक हो सकता है? आंसर होगा ईदगाह कहानी का शीर्षक बिल्कुल औचित्य है। मतलब जो ईदगाह कहानी का शीर्षक रखा गया है बिल्कुल सही है, क्योंकि ये जो कहानी है वो शुरू से अंत तक ईदगाह के बारे में ही बताती है। तो मेरे ख्याल से जो ये शीर्षक है बिल्कुल सही है। इस कहानी में हमें शुरू से ईदगाह जाने के लिए लोगों के हर्ष को हर्षोल्लास को दिखाया गया है कि लोग कितने प्रसन्न हैं ईदगाह जाने के लिए। तो गांव के लोग कैसे ईदगाह में जाने के लिए प्रसन्न हैं और बच्चे भी ईदगाह जाने के लिए अत्यंत उत्साहित नज़र आ रहे हैं। तो पूरी कहानी में हमें ईदगाह के बारे में ही बताया गया है कि लोग मेले में जाने के लिए कितने खुश हैं। जहाँ तक हामिद की बात की जाए, वह भी अपनी बूढ़ी दादी के साथ बहुत ही प्रसन्न हो आ, बहुत ही प्रसन्न है।
तो बूढ़ी दादी के पास ज़्यादा पैसे तो नहीं है, परंतु इस बात का हामिद पर कोई असर नहीं है कि उनकी दादी के पास पैसे नहीं हैं। तो हामिद की दादी सिर्फ इस चिंता में है कि ईद जैसे त्यौहार पर खाने में क्या बनाएगी और मेले जाने के समय बच्चे को क्या देगी। किसी तरह वह हामिद को क्या करती हैं, तीन पैसे देती हैं। हामिद मेला घूमने जाता है। मेले में पहुंचने के बाद अन्य बच्चों जो अन्य बच्चे हैं वो तो खिलौना लेते हैं, लेकिन हामिद का मन जो है बिल्कुल नहीं ललचाता इन सब खिलौनों को देखकर। तो वो कुछ ऐसा लेना चाहता है जिससे कि दादी माँ की आ, मदद हो सके। उसको अपनी दादी की बहुत चिंता है। तो उसको पता है कि दादी जब खाना बनाती हैं तो उनके हाथ जल जाते हैं, तो वो मेले से क्या करता है, चिमटा लेता है अपनी दादी के लिए, ताकि दादी के हाथ ना जलें रोटी बनाते वक्त। तो इसलिए उसने क्या किया, चिमटा लिया। घर आकर जब वो दादी को चिमटा दिखाता है और सारी कहानी बताता है, सब कुछ बताता है चिमटे के बारे में कि उसने चिमटा क्यों लिया, तो दादी को अपने बेटे पर, अपनी जो पोता है उस पर बहुत अधिक गर्व होता है और उनको खुशी के आ, उनके खुशी के आंसू निकल आते हैं। तो ये पूरी कहानी जो है ईदगाह के इर्द गिर्द ही घूमती है। तो ये जो शीर्षक रखा गया है बिल्कुल ही ठीक रखा गया है, इसलिए ये शीर्षक बिल्कुल औचित्यपूर्ण है। तो इस कहानी का शीर्षक और कुछ भी हो सकता है, जैसे कि कहानी का शीर्षक हामिद और उसकी बूढ़ी दादी और दादी के लिए चिमटा, चिमटा हामिद, हामिद और चिमटा, इस तरह से अन्य शीर्षक भी हो सकते हैं। तो इस कहानी के और शीर्षक क्या हो सकते हैं? हामिद और उसकी बूढ़ी दादी, दादी के लिए चिमटा, हामिद और चिमटा। लेकिन जो ईदगाह रखा गया है कहानी का शीर्षक वो पूरी तरह से सही है। फिर आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांशों की सप्रसंग vyakhya कीजिए। यहाँ पर कुछ गद्यांश दिए गए हैं तो आपको बताना है इसकी क्या vyakhya होगी, क्या कहा गया है इन पंक्तियों में। पहली पंक्तियाँ हैं, कई बार यही क्रिया होती है डैश डैश आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। तो ये वाला जो गद्यांश है आपका वो है जब आ, सब लोग नमाज अदा करते हैं ईदगाह पर, तो वहाँ पर जो सुंदर दृश्य प्रस्तुत हुआ है उसका यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो ये देखते हैं, तो आप ये जो पंक्तियाँ हैं अपनी बुक में देख लीजिए कौन सी पंक्तियाँ हैं। ये है कई बार यही क्रिया होती है, यहाँ से लेकर आपकी पंक्ति है आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। तो पहले हम लिखेंगे इसका प्रसंग और संदर्भ कि यह गद्यांश प्रेमचंद्र द्वारा लिखित कहानी ईदगाह से लिया गया। ये पंक्तियाँ ईदगाह कहानी से ली गई हैं। इसके लेखक प्रेमचंद्र जी हैं, मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं और इस गद्यांश में उन्होंने सामूहिक रूप से नमाज अदा करने का दृश्य दिखाया है। तो लेखक ने नमाज अदा करने की प्रणाली का बहुत ही आकर्षक ढंग से वर्णन किया है। इसमें बताया गया है कि लोग जब नमाज अदा करते हैं तो उस समय का जो दृश्य होता है वो कितना मनोरम होता है।
आइए अब देखते हैं कि इसकी क्या vyakhya होगी। तो नमाज अदा करते समय एक साथ असंख्य लोग अपने सिर सजदे में एक साथ झुकाते हैं और उठाते हैं। तो वो एक साथ खड़े होते हैं और एक साथ अपने सिर को झुकाते हैं और फिर एक साथ झुक जाते हैं। तो सभी के द्वारा ये क्रिया कई बार दोहराई जाती है। मतलब वो एक बार झुकते हैं, सजदे में नीचे झुकते हैं, फिर वो एक साथ खड़े होते हैं और फिर झुक जाते हैं। सभी लोगों के द्वारा ये क्रिया की जाती है। तो ये दृश्य बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। ऐसा लगता है मानो बिजली के बल्ब एक साथ जलते व बुझते हैं। उनकी यह क्रिया चलती रहती है। तो यह दृश्य बहुत ही मनोहर है। लोगों की एक साथ इस प्रकार की क्रिया जो है मन को श्रद्धा और आनंद से भर देती है। तो जो ये क्रिया है, जब इस प्रकार की क्रिया होती है तो यह क्रिया सभी के अंदर भाईचारे की भावना का निर्माण करती है। सभी लोग एक साथ उठते हैं, बैठते हैं, झुकते हैं, तो ऐसा लगता है सब में कितना अधिक भाईचारा है। ऐसा लगता है मानो सभी मानवों की आत्माओं को एकता के धागे में ऐसे पिरो दिया गया है जैसे माला के धागे में मोती के दाने हों। तो ऐसा लगता है जैसे कि माला में जो माला होती है उसमें एक साथ जो आ, मोती पिरोए जाते हैं, उसी के समान ये लग रहे हैं कि सभी लोग क्या हैं, धागे में पिरोए हुए मोती हों। तो सभी का इस तरह से एक साथ झुकना उठना इस तरह ऐसा लगता है जैसे कि वो जलते और बुझते हुए बल्ब हों और माला में पिरोए हुए मोती हों। उनको देखकर ऐसा लगता है कि सभी के अंदर कितना अधिक भाईचारा है। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि जो धर्म होता है वो हमें तोड़ने की नहीं बल्कि जोड़ने की शिक्षा देता है। तो यहाँ पर क्या विशेष है, तो लेखक ने ईदगाह में नमाज अदा करने का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। रूपक और उपमा अलंकारों का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। फिर आपका अगला गद्यांश है बुढ़िया का क्रोध से लेकर स्वाद से भरा हुआ। तो ये पंक्तियाँ आप देख लेना अपनी किताब में कहाँ से कहाँ तक है। बुढ़िया का क्रोध से लेकर स्वाद से भरा हुआ, इसकी आपको करनी है vyakhya. तो पहले हम लिखेंगे इसका प्रसंग और संदर्भ। तो ये आप यहाँ पर लिखेंगे कि ये पंक्तियाँ कहाँ से ली गई हैं और इसमें क्या बताया गया है। तो यह गद्यांश प्रेमचंद्र द्वारा लिखित कहानी ईदगाह से लिया गया है, या आप लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा के ईदगाह नामक पाठ से ली गई है और इसके लेखक मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। इस गद्यांश में उन्होंने अमीना जो कि हामिद की दादी है, तो इस गद्यांश में अमीना अपने पोते हामिद के हाथ में चिमटा देखकर हैरत और शोक में पड़ जाती है। उसको बहुत हैरानी होती है कि इतना छोटा बच्चा चिमटा लेकर आया है। एक छोटा सा बच्चा खाने खिलौने के लालच को छोड़कर उसके लिए चिमटा खरीद लाया है। तो यहाँ बताया गया है कि एक छोटा सा बच्चा जो जो कि इतनी छोटी उम्र का है, जिसको कि मेले में जाकर अपने जो शौक़ थे उसको पूरा करना चाहिए, लेकिन उसने दादी का यहाँ पर कितना ख्याल रखा, उनके लिए चिमटा लाया, क्योंकि रोटी बनाते वक्त जो दादी हैं उनका हाथ जल जाता था। तो आइए देखते हैं इसकी क्या vyakhya होगी। तो दादी ने जब हामिद से चिमटा लाने का कारण पूछा तो उसका जवाब बहुत ही मासूम और समझदारी भरा था। तो अपनी दादी के हाथों को रोटी सेकते समय जलने से बचाने के लिए वह चिमटा ले आया। तो पहले तो क्या होता है, जब दादी देखती हैं कि हामिद चिमटा लेकर आया है तो उनको गुस्सा आ जाता है, लेकिन जब जो हामिद होता है बहुत ही मासूमियत के साथ उनको बताता है कि वो चिमटा क्यों लाया है, तो दादी हामिद की बातें सुनकर क्या होता है, भावुक हो जाती हैं। यह बात सुनकर उनका जो सारा गुस्सा था वो शांत हो जाता है। पहले वो बहुत क्रोधित थी अपने पोते से कि इतनी छोटी उम्र में वो क्या लेकर आया, जबकि उसको वहाँ से खिलौने लेके आने चाहिए, ये क्या ले आया। लेकिन जब वो बताता है कि वो क्यों लेकर आया तो दादी बहुत भावुक हो जाती है, उनका गुस्सा शांत हो जाता है और वो स्नेह और ममता से भर जाती हैं। उनको अपने बच्चे पर बहुत अधिक, अपने पोते पर बहुत अधिक प्यार आता है कि उसने अपनी दादी का कितना ख्याल रखा। तो यहाँ पे जो दादी हैं वो प्रसन्नता के कारण कुछ बोल नहीं पा रही हैं, वह बस हामिद को देखे जा रहे हैं। तो दादी स्नेह रस से भर गई थी, वो हैरान थी कि इतने छोटे बच्चे की भावना कितनी सत्य और समझदारी से युक्त है। तो बहुत छोटा बच्चा है और इतनी छोटी उम्र में उसने इतनी समझदारी का काम किया, तो दादी भी बहुत हैरान थी ये देखकर। अब विशेष में हम लिखेंगे कि दादी ने यहाँ पर जो दादी हैं उनके मनोभावों का सुंदर चित्रण किया गया है। यहाँ पर दिखाया गया है कि दादी पहले कैसे गुस्सा करती हैं, फिर कितनी शांत हो जाती हैं और जो अपना बच्चा है, उनका जो पोता है, उसके प्रति उनकी जो भावना है वो बहुत अधिक स्नेह से भर जाती है। तो लेखक ने दादी के मनोभावों का सुंदर चित्रण किया है। गद्य की भाषा जो है बहुत सरल है, आसान है। फिर आपका अगला प्रश्न है, हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए क्या क्या तर्क दिए? तो जब उसके दोस्त उसकी मजाक बनाते हैं कि उसने क्या लिया, तो हामिद क्या क्या तर्क देता है, चिमटे की क्या क्या उपयोगिता बताता है। आंसर होगा कि हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करने के लिए निम्नलिखित तर्क दिए। उसने क्या क्या उपयोगिता बताई चिमटे की, तो उसने कहा जो खिलौने होते हैं वो जल्दी नष्ट हो जाते हैं। खिलौने क्या होता है, जल्दी टूट जाते हैं, मगर चिमटे का कुछ नहीं बिगड़ेगा, ये चलता रहेगा। तो उसका जो चिमटा है बहुत मजबूत है, ये कभी टूटेगा नहीं, हमेशा चलेगा। फिर उसने बताया कि दादी चिमटा देखकर उसको लाखों दुआएं देगी। तो उसने बताया कि तुम लोग जो खिलौने लेके आए हो ये तो टूट जाएंगे, तुमको मम्मी कुछ नहीं बोलेगी, लेकिन जो मेरी दादी हैं जब चिमटा देखेंगी तो उनको बहुत खुशी होगी और मुझको वो लाखों दुआएं देंगी। तुम्हारी मम्मी तुमको दुआएं नहीं देंगी क्योंकि तुमने अपने लिए ही खिलौने खरीदे हैं। तो जो उसकी दादी हैं, चिमटा देखकर उसको बहुत प्यार से गले लगा लेंगे और लोगों के पास उसकी तारीफ़ करेंगी। तुम्हारी मम्मी किसी के पास जाके तारीफ़ नहीं करेंगी कि तुम खिलौने लेके आए, लेकिन मेरी जो दादी है वो सबके पास जाएंगी और मेरी तारीफ़ करेंगी कि मैंने उनका कितना ध्यान रखा। और वो बताता है कि गर्मी हो, सर्दी हो, बारिश हो, कुछ भी हो, हमारा जो चिमटा है, उसका जो चिमटा है उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा, वो ख़राब नहीं होंगे। तो जो और बच्चे खिलौने लेके आए हैं, अगर उनको बारिश में डाल दिया जाएगा, सर्दी गर्मी ज़्यादा होगी तो उनके जो खिलौने हैं वो ख़राब हो जाएंगे, लेकिन उसके चिमटे का कुछ नहीं होगा। और वो बताता है कि चिमटे का प्रयोग कई रूप में हो सकता है, जैसे कि खिलौने के रूप में भी हो सकता है, रोटियों को सेकने के काम भी आ सकता है चिमटा, और हाथ में मंजीरे के समान उसको बजा भी सकते हैं। और वो बताता है कि अगर इसको कंधे पे रख लेते हैं तो ये जो चिमटा है वो बंदूक के समान दिखाई देता है। तो वो अपने चिमटे की इस तरह से काफ़ी तारीफ़ करता है और अपनी चिमटे की उपयोगिता बताता है कि उसके जो और जो बच्चों के खिलौने हैं वो इतने अधिक उपयोगी नहीं है जितना कि उसका चिमटा है। फिर है आपका अगला प्रश्न, गांव से शहर जाने वाले रास्ते के मध्य पड़ने वाले स्थलों का ऐसा वर्णन लेखक ने किया है मानो आंखों के सामने चित्र उपस्थित हो रहा हो। तो अपने घर और विद्यालय के मध्य पड़ने वाले स्थानों का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तो आपके घर और विद्यालय के बीच में जो जो कुछ भी आता है उसको आपको यहाँ पर लिखना है। तो आप अपने शब्दों में यहाँ पर लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं। आ, तो हम लिखेंगे जैसे कि मेरे घर और विद्यालय के मध्य पाँच किलोमीटर का फासला है, मतलब मेरा घर जो है विद्यालय से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। तो आप यहाँ पर अपना जो फासला है, मतलब कितनी दूर है आपका विद्यालय, वो लिख सकते हैं। और मैं सरकारी कॉलोनी में रहता हूँ, आप कहाँ पे रहते हैं वो आप लिख सकते हैं। तो यह दो मंजिला वाली छोटी इमारतों का समूह है। इसके मध्य में हमारे इलाके का मुख्य बाज़ार पड़ता है। तो मैं जब जाता हूँ स्कूल तो हमारे इलाके का जो मुख्य बाज़ार है वो आता है। हम अपने मकान की गली से निकलकर इस मुख्य बाज़ार की सड़क पर पहुँच जाते हैं। तो इसके दोनों ओर आम वाले तथा केले वाले ठेले लगाकर बैठे रहते हैं। गली से दाईं ओर मुड़ने पर मुख्य सड़क आती है। इसके एक ओर छोटे छोटे ढाबे बने हुए हैं, जहाँ पर बाज़ार में काम करने वाले मजदूर दोपहर के समय खाना खाने आते हैं। तो इस ढाबे पर जो मज़दूर हैं बाज़ार में काम करने वाले, वो खाना खाने आते हैं। हम जब सुबह जाते हैं तो यह सब सुनसान होता है। तो जब हम सुबह जाते हैं तो कुछ भी खुला नहीं होता, तो वहाँ पर काफ़ी सन्नाटा होता है, सुनसान होता है। लेकिन विद्यालय से जब हम लौटते हैं तो यहाँ पर काफ़ी लोग होते हैं, काफ़ी भीड़ दिखाई देती है। कुछ दूरी पर जाने पर हमें फिर बाईं ओर फिर दाईं ओर जाना पड़ता है, जिससे एक और मुख्य सड़क आती है। तो यह मुख्य सड़क जो है बहुत लंबी है और इसके दोनों ओर सरकारी कॉलोनियों की कतारें हैं, सरकारी कॉलोनियाँ बनी हुई हैं। इसी सड़क पे क्या होता है, आगे चलकर जो माता है उनका मंदिर है, गुलाबी रंग का है जो, और उस मंदिर के बाहर क्या है, नल बना हुआ है, नल लगा हुआ है। तो बच्चे बहुत शैतान होते हैं जो कि क्या करते हैं, इस नल को चलाकर भाग जाते हैं। तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, मतलब अपने घर और विद्यालय के बीच में जो कुछ भी आता है वो सब कुछ आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इससे आगे के प्रश्न हम करवाएंगे आपको अगली वीडियो में, तो आप इन प्रश्नों को अच्छे से समझकर याद कर लीजिए और हमारे चैनल ASA Education को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूला करिए। Thank you.